दो लाख लोगों को एक साथ जमानत मिलने वाली, वो भी सिर्फ एक नई धारा लागू होने के कारण। और कमाल की बात यह है, धारा भले ही नई है लेकिन इसका फायदा पुराने लोगों को भी मिलने वाला है। अगर किसी को 2015 से 17 से 19 से 21 से भी जमानत नहीं मिल पा रही है, अब उस व्यक्ति को भी नए कानून की नई धारा के तहत में जमानत मिल जाएगी, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऐलान कर दिया कि आने वाली 26 नवंबर 2024 को दो लाख लोगों को जमानत पे छोड़ा जाएगा, सिर्फ एक नई धारा के कारण। और जो नई धारा है वो अपने नए कानून की जो नई धारा बनी है bnss 479, इसके प्रावधानों के तहत, यानी कि इसके अंदर जो प्रावधान बताए गए हैं ये प्रावधान अब पुराने लोगों पे भी लागू होने वाले हैं। चाहे किसी को 2010 से भी जमानत नहीं मिल पा रही है, अब उसको भी जमानत मिल जाएगी 26 नवंबर 2024 को। अब इसके प्रावधान कहते क्या है, तो इसके अंदर तीन मुख्य बात बताइए। पहली बात यह बता दी कि अगर कोई व्यक्ति जिसके ऊपर कोई मुकदमा चल रहा है, उसने पूरा जोर लगा लिया, बेचारा तारीख पे आ जाता है, फिर जेल में, फिर तारीख पे, फिर जेल में, उसने, उसके एडवोकेट ने, उसकी फैमिली ने पूरा जोर लगा लिया, अगर उसको जमानत नहीं मिल पा रही है और ऐसे में उसने जो उसके ऊपर जो मुकदमा लगा था अगर उसकी आधी सजा जेल में काट ली है, यानी कि आधी बची हुई, तो अब उस व्यक्ति को 26 नवंबर को क्या मिल जाएगी, अब उसको जमानत पे छोड़ दिया जाएगा, चाहे वो इंडिया में कहीं से भी हो, किसी भी राज्य से हो, किसी भी जेल में बंद हो, अब उसको छोड़ दिया जाएगा जमानत पे। इसके अंदर दूसरी मुख्य बात यह बता दी कि अगर किसी व्यक्ति के ऊपर पहली बार कोई मुकदमा लगा है, पहली बार मुकदमा लगने के कारण और जो भी उसके मामले में जो सजा बनती है उसका वन थर्ड तो वो काट ही चुका है, कस्टडी में ही काट चुका है, जेल में ही काट चुका है, वो बेचारा तारीख पे आया, फिर जेल में, फिर तारीख पे आया, फिर जेल में, जमानत नहीं मिली और अपना, अपनी सजा का तीसरा हिस्सा तो काट ही चुका है, तो अब उसको क्या मिल जाएगी, 26 नवंबर को उस व्यक्ति को भी जमानत पे छोड़ दिया जाएगा। और तीसरी बात तो और भी मुख्य है, तीसरी बात यह है कि जिस भी जेल के अंदर वो बंदा बंद है, कोई भी व्यक्ति बंद है, उस जेल के जेलर की जिम्मेदारी है, वो जेलर क्या करेगा, जैसे ही किसी कैदी की आधी सजा पूरी हो जाती है, जैसे ही किसी कैदी की वन थर्ड सजा पूरी हो जाती है, वो जेलर क्या करेगा, वो जेलर कोर्ट को बताएगा कि भाई मेरी जेल के अंदर पांच आदमी ऐसे, मेरी जेल के अंदर पंद्रह आदमी ऐसे, पचास आदमी ऐसे जिनको जो, जो है 479 वाली धारा के अंदर आते हैं, इनके प्रावधानों को पूरा करते हैं, तो जेलर ही कोर्ट को बताएगा और फिर कोर्ट उनको जमानत पे छोड़ देगी। आने वाले 26 नवंबर को यह सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, ऐलान कर दिया है। लेकिन 26 नवंबर को ही क्यों, 26 नवंबर को ऐसा क्या है, क्योंकि 26 नवंबर को हमारा संविधान दिवस मनाया जाता है, यानी कि 26 नवंबर इन 1949 को हमारा क्या बन गया था, हमारा संविधान बन के तैयार हो गया था। 26 नवंबर इन 1949 को हमारा संविधान बन के तैयार हो गया था और लागू कब हुआ था, 26 जनवरी 1950 को। तो इसलिए क्या मनाया जाता है, 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है। तो इस संविधान दिवस पे 2 लाख लोगों को जमानत पे छोड़ने का सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऐलान कर दिया है। और ये ऐलान कैसे किया है ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये ऐलान जो है दो तरीके से किया है, एक तो पब्लिकली अनाउंस कर दिया है, गजट में भी इसका नोटिस आ चुका है कि अब 2 लाख लोगों को रिहा कर दिया जाएगा। कैसे, ये देख लेते हैं। संविधान दिवस, 2 लाख कैदियों को जमानत देने की तैयारी, आधी सजा भुगतने वाले भी होंगे हकदार। प्रावधान क्या है, प्रावधान मैं आपको बता चुका हूं, अभी आपको रीड करवा देता हूं। देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट ने 26 नवंबर को पिचहत्तरवें संविधान दिवस पर जेलों में बंद विचाराधीन कैदियों के लिए, विचाराधीन का मतलब यह है कि जिनका अभी ट्रायल चल रहा है, जिनको सजा मिल चुकी है वो नहीं, ट्रायल चल रहा है, ट्रायल चल रहा है, विशेष अभियान चलाएगी। उन्हें हाल में लागू भारतीय न्याय संहिता के तहत जमानत दी जाएगी। नए कानून की धारा 479 के अनुसार यदि कैदी अपने ऊपर लगे आरोप में संभावित सजा की आधी से अधिक अवधि जेल में काट चुका है तो उसे जमानत मिलनी चाहिए। पहली बार अपराध में बंद कैदियों को संभावित सजा का एक तिहाई समय अगर काट लिया तो वह भी जमानत का हकदार होगा। गृह मंत्रालय ने इस संबंध में सभी राज्य के सचिवों और जेल प्रशासकों के एडवाइजरी जारी की है। इसमें कहा है कि संविधान दिवस के मौके पर सभी विचाराधीन कैदियों को जमानत देने का अभियान चलाया जाए, यानी कि इनको जमानत पे छोड़ दिया जाए। <clears throat> मंत्रालय ने इनका ब्यौरा भी मांगा है। यह अनुमान के अनुसार करीब एक तिहाई कैदी सजा का आधे से अधिक समय जेल में बिता चुके हैं। पहली बार के अपराधी एक तिहाई की सजा काट चुके हैं। विचाराधीन कैदियों की संख्या भी तिहाई से ज्यादा है, तो एक तिहाई से ज्यादा है, तो ऐसे करीब दो लाख कैदी हैं। सुप्रीम कोर्ट ने भी इसी 23 अगस्त को अदालतों को ऐसे कैदियों को जमानत देने का आदेश दिया था। वह प्रावधान 1 जुलाई 2024 से पहले कैदियों पर लागू होगा। यानी कि जो नया कानून बना है BNSS, भले ये 1 जुलाई 2024 को आया, लेकिन ये पुराने कैदियों भी क्या होने वाला है, लागू होने वाला है। <coughs> देश की जेलों में बंद करीब करीब पांच लाख पिचहत्तर हजार कैदियों में से पिचहत्तर परसेंट विचाराधीन है। यानी कि जो टोटल जो जेल के अंदर बंद कैदी है पांच लाख पिचहत्तर हजार, उनमें से सेवेंटी फाइव परसेंट, पिचहत्तर परसेंट के ऊपर अभी तक ट्रायल चल रहा है, यानी कि पच्चीस परसेंट वाले क्या है, सजा भुगतने वाले हैं। दिल्ली तिहाड़ जेल की क्षमता दस हजार कैदियों की है, जबकि चौदह हजार कैदी वहां पे बंद है। सबसे अधिक छिहत्तर हजार कैदी यूपी की जेलों में, महाराष्ट्र में साठ हजार है और बिहार में पैंतालीस हजार है और मध्य प्रदेश में ये थर्टी नाइन हजार है और बंगाल में सैंतीस हजार कैदी जेल में बंद है। तो अब इनको क्या किया जाएगा, इनको छब्बीस नवंबर को जमानत पे छोड़ दिया जाएगा, तकरीबन दो लाख कैदियों को। अब इसका प्रावधान भी हम चेक कर लेते हैं। ये 479 ये कहता क्या है, क्योंकि गूगल पे चेक करना जरूरी है। हमको ही पता है कि आज के टाइम पे क्या है इंपॉर्टेंट, क्या है इंपॉर्टेंट है इंसान से ज़्यादा गूगल। गूगल पे लोग ज़्यादा तसल्ली करते हैं, तो हम इसको गूगल पे भी चेक कर लेते हैं कि गूगल इसके बारे में हमको क्या बताता है, ताकि अपनी तसल्ली अच्छे से हो जाए। और एक चीज़ और भी बता देता हूँ, अगर अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, शेयर कर लें अगर कंटेंट अच्छा लगा है तो। अब देखो ये 479 ये कहता क्या है, यहाँ तसल्ली जरूरी है। विचाराधीन कैदी को अधिकतम कितनी अवधि तक हिरासत में रखा जा सकता है, कानून क्या कहता है हम ये देख लेते हैं। <clears throat> भाई 479 कहता है कि एक ट्रायल जिसके ऊपर चल रहा है उसको ज्यादा से ज्यादा कितना रखा जा सकता है। जहां किसी व्यक्ति ने किसी कानून के तहत अपराध की संहिता के तहत जांच, पूछताछ या विचारण की अवधि के दौरान अपराध नहीं है, इसके लिए मृत्यु आजीवन कारावास, यानी कि या तो फांसी का मैटर नहीं है या उम्र कैद का मैटर नहीं है, और उसने क्या कर लिया है उस कानून के तहत उस अपराध के लिए निर्दिष्ट कारावास की अवधि आधे तक की अवधि के लिए हिरासत में रह चुका है, आधी सजा काट चुका है, तो उसे अदालत द्वारा जमानत पर रिहा किया जाएगा, ये कानून कहता है। दूसरी बात क्या कहता है, परंतु जहां ऐसा व्यक्ति पहली बार अपराधी है, जिसके ऊपर पहली बार मुकदमा चला है, पहले कोई दोष सिद्धि नहीं था, उसे कोर्ट द्वारा बॉन्ड पर रिहा कर दिया जाएगा यदि वह कानून के अधीन अपराध के निर्दिष्ट कारावास की अवधि के एक तिहाई तक किसी व्यक्ति के ऊपर, जैसे दहेज का केस लगा है, दहेज के केस में तीन साल तक की सजा होती है, एक साल उसने कस्टडी में ही काट लिया, वन थर्ड हो गया, एक साल के बाद क्या हो जाएगा, उसको बॉन्ड पे रिहा कर दिया जाएगा। लेकिन इसके अंदर जो एसपी वाली बात बताई गई है वो भी आपको मैं दिखा देता हूं नीचे। उस जेल का एसपी जहां अभियुक्त व्यक्ति निरुद्ध है, उपधारा एक में उल्लेखित अवधि का आधा या एक तिहाई पूरा हो जाने पर जैसा भी मामला हो, ऐसे व्यक्ति को जमानत पर रिहा करने के लिए उपधारा एक के तहत कार्रवाई करने के लिए न्यायालय को लिखित में आवेदन करेगा। यानी कि जेलर ही बताएगा मेरी जेल के अंदर कितने कैदी हैं जो हाफ या वन थर्ड सजा काट चुके हैं और इनको जमानत पे छोड़ा जाए। तो अब तो अब आने वाले छब्बीस जनवरी, छब्बीस नवंबर को क्या होगा, जमानत मिल जाएगी। तो उम्मीद करूंगा ये जो कुछ जानकारी थी जमानत को लेके आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो इसको लाइक कर लें, शेयर कर लें, सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपके आसपास में कोई ऐसा इंसान है या आपके फैमिली में रिश्तेदारी में है तो ये वीडियो उसको आप भेज सकते हो, क्योंकि ये जो चीज़ है ये पब्लिकली अनाउंस हो चुकी है। तो उम्मीद करूंगा ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो इसको लाइक ज़रूर कर लें, शेयर कर लें, सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं किसी कंटेंट के साथ में, उस कंटेंट के साथ में जो आप चाहो और आप क्या चाहते हो। कमेंट बॉक्स खुला है। Thank you, thank you ji.